Problem से सोल्यूशन तक, astro tak, know your fate.
देखिए, खास तौर से टीन एज में इस बात की संभावना बहुत होती है बच्चों की कि वो प्रेम और आकर्षण के चक्कर में पड़ जाते हैं, सारी पढ़ाई लिखाई जो है वो प्रेम के चक्कर में नष्ट हो जाती है। सही उम्र पर प्रेम की बात दूसरी है, लेकिन अब आप बचपन में ही प्रेम करना शुरू कर देंगे तो पढ़ेंगे कब? तो प्रेम और आकर्षण के चक्कर में अगर आपका बच्चा पड़ गया है, आपने उसको देखा है कई बार ऐसा करते हुए, तो क्या उपाय किया जाए कि बच्चा इससे बाहर निकले और पढ़े? बच्चे के हाथ से स्पर्श करवा करके दही का दान करवाइए और बच्चे के मस्तक पर या कंठ पर रोज सुबह हल्दी का या केसर का तिलक लगाइए। और ये उपाय सावन में शुरू करवा दीजिए और कम से कम एक महीने तक लगातार ये उपाय करते रहिए। दही का दान तो खैर एक महीने तक करिए, लेकिन हल्दी का या केसर का जो तिलक लगाते हैं या लगाती हैं अपने बच्चे को, ये तो आप लंबे समय तक 6-8 महीना, साल 2 साल तक लगाते रहिए। इससे बच्चे की बुद्धि सही मार्ग पर चलेगी, बच्चा आपका भटकने से बचेगा, गलत प्रेम और गलत आकर्षण के चक्कर में नहीं पड़ेगा।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro tak, know your fate.
अगर आपका बच्चा खाने पीने में लापरवाही करता है, बाहर की चीजें, बाजार की चीजें, फास्ट फूड, पिज्जा, बर्गर ये ज्यादा खाता है और बाकी चीजें नहीं खाना चाहता है, तो क्या उपाय किया जाए कि बच्चे की फूड हैबिट्स ठीक हो जाए? बच्चे के हाथ से हनुमान जी को लाल फूल और गुड़ चढ़वाइए। इसके बाद उसे गुड़ का प्रसाद खाने को दीजिए और ये उपाय सावन में किसी भी दिन आप शुरू करवा लीजिएगा और इसके बाद लगातार एक महीने तक अपने बच्चे से ये उपाय करवाइएगा कि आपका बच्चा सुबह के समय स्नान करके या शाम को विद्यालय से लौट आने के बाद नहा करके स्वच्छ वस्त्र पहन करके हनुमान जी को लाल फूल और गुड़ अर्पित करे और इसके बाद उस गुड़ को प्रसाद के रूप में ग्रहण करे। अगर ऐसा नियमित रूप से आपका बच्चा सावन से शुरू करके एक महीने तक ये उपाय करता है तो आपके बच्चे की खाने पीने की जो आदतें हैं वो निश्चित रूप से बेहतर होंगी, उसमें निश्चित रूप से सुधार होगा।
astro tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।